So good morning everyone, I welcome you all to Let's Crack UPSC CSE. So आज के The Hindu analysis में जो important editorials हैं और जो important topics हैं वो हम लोग जो discuss करेंगे। पहला जो topic है new butterfly species के बारे में, एक नई butterfly species जो discover हुई है तो उसके बारे में थोड़ा सा discuss करेंगे। इसमें ऐसा कोई Mains का प्रश्न तो नहीं है, बट प्रीलिम्स का जो प्रश्न है that can be asked. So एक तो ये है। दूसरा we will try to understand CPI inflation, what basically is CPI inflation, this is related with economy, तो ये भी important के लिए हो जाता है। uh, तो this is related with economy, GS paper three. Then this topic is also very important, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Development वर्सेस Development या ख़ास तौर से we can say जो इंक्लूसिव ग्रोथ एंड Development है। सो, ये प्रश्न आपका फ्रेम भी हो सकता है, जैसे इकोनॉमी में भी फ्रेम हो सकता है, जीएस पेपर थ्री के अंदर भी सेपरेटली फ्रेम हो सकता है। फिर आपका Education के ऊपर टॉपिक है। Education, खास तौर से Education की बात की जाए तो उसमें कुछ सजेशंस हैं। Education एक ऐसा टॉपिक है जिस पर हमेशा से प्रश्न आपके फ्रेम हो सकते हैं। सो, ये ध्यान में रखना है when you talk about education in general. तो कुछ भी uh, जो uh, जो भी आर्गूमेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं when you talk about education in general, क्योंकि Education पे ऐसे लिखने को भी आ सकता है, वैसे भी प्रश्न आपके लिए फ्रेम हो सकता है। सो, इस कंटेक्स्ट में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो Double Peace एक टर्म है, आ, देखा जाए तो अफगानिस्तान के कंटेक्स्ट में ये एक टर्म इस्तेमाल किया गया। आज का पेपर अगर आप देखोगे तो Double Peace ये टर्म इस्तेमाल है। Will try to understand this as well. Dairy and women empowerment, women से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होते हैं वो बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आपको ध्यान में रखना है क्योंकि जीएस पेपर वन के अंदर वुमेन से रिलेटेड टॉपिक्स पर प्रश्न आपके फ्रेम हो सकते हैं और कई बार आपके पूछे भी गए हैं, बहुत बार पूछे गए हैं। तो dairy development, how it can help in women empowerment, ये है। और फिर आखिर में I will give you the mains question. So आज का जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है Development. Development और इन जनरल Development को हम लोग डिस्कस करते हुए, क्या ये Development हर एक जो ह्यूमन नीड है, एस्पिरेशंस हैं, उसको अचीव करने के लिए हेल्प कर सकता है, हैप्पीनेस है उसको अचीव करने को हेल्प कर सकता है कि नहीं कर सकता है। तो इस कंटेक्स्ट में कुछ आर्गूमेंट्स हैं, बहुत अच्छा आर्टिकल है तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे जो जिस पर प्रश्न भी आपके लिए फ्रेम हो सकता है। So this session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. Uh, अगर आप ias एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy से जुड़ सकते हैं, अभी आपके पास मौका है इस मेगा सब्सक्रिप्शन ऑफर का हिस्सा बनने के लिए। आज आखिरी दिन है, 31 मार्च है, तो ये ध्यान में रखना है कि इस सब्सक्रिप्शन का हिस्सा आप ज़रूर से बने, क्योंकि वन ईयर का सब्सक्रिप्शन जैसे ही आप लोगे फोर मंथ्स आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। फोर मंथ्स काफ़ी अधिक होते हैं, इसका मतलब फोर मंथ्स जो है ये एक्स्ट्रा है। इसमें आप जितने भी एजुकेटर्स हैं, क्योंकि एग्जाम के जस्ट पहले के फोर मंथ्स हैं, प्रीलिम्स जो आपके शेड्यूल्ड है उससे जस्ट फोर पहले के फोर मंथ्स है, तो यहाँ पे आप ये देखो कि जितने भी कोर्सेस होंगे उनकी आप लाइव क्लासेस कर सकते हैं। आ, जितने भी एजुकेटर्स इंक्लूडिंग माई कोर्सेज, जैसे प्रीलिम्स स्पेसिफिक कोर्सेज जो उस समय आएंगे, अभी इस समय पूरे Mains ऑप्शनल सारे कोर्सेस आप कर सकते हो। तो Unacademy डॉट कॉम में जाना है, UPSC CSE select करना है और फिर आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। जैसे ही आप कोड का इस्तेमाल करोगे जो अमाउंट है that amount will reduce by ten percent, but आप इसको ज़रूर से इसका हिस्सा बने। दूसरी चीज़ ये है कि जी ई एस सीरीज़ आपकी अप्रैल 15 से लॉन्च हो रही है, जैसा मैंने आपको प्रॉमिस भी किया था। तो ये ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट साइंस और एग्रीकल्चर के लगभग 500 प्लस जो टॉपिक्स होंगे वो हम लोग कवर करेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रीलिम्स 2021 की तैयारी कर रहे हो, 22 की तैयारी कर रहे हो तो ज़रूरत नहीं, अगेन I am stating. तो अप्रैल 15 से लेकर जून तक ये पूरा चलेगा, तो इसमें बहुत सारे टॉपिक्स प्रीलिम्स स्पेसिफिक के कवर होंगे, तो इसको आपको ज़रूर से ज़रूर से करना है, सभी से मेरी रिक्वेस्ट है। और आज क्योंकि 31 ऑफ मार्च है, आखिरी दिन है, जो ऑफर अभी चल रहा है, अगर आप 1 ईयर का ले तो 4 मंथ्स का आपको फ्री मिलेगा, और अगर आप ये नहीं लेना चाह रहे हो तो एटलीस्ट इसको आप ज़रूर से इसका हिस्सा आपको बनना है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है। और नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो तो नोट्स का अरेंजमेंट आपको करना पड़ेगा, ये है। आ, ये बैच कोर्सेज भी आपको अवेलेबल हैं, तो इनको भी आपको मिस नहीं करना। ये सारे बैच कोर्सेज 2 इयर्स, तो आप अगर UPSC की प्रिपरेशन करने की सोच रहे हो तो एक प्लान्ड प्रिपरेशन कर सकते हो Unacademy से जुड़ के। टॉप एजुकेटर्स हैं, जो अलग अलग सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होते हैं, सारी क्लासेस सेपरेट आपकी होती हैं, मिस हो जाती है तो रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हो, आ, है ना। तो आ, कई सब सब्जेक्ट्स ऐसे टफ होते हैं तो मल्टीपल एजुकेटर से आप पढ़ सकते हो, ये सारी चीज़ें इंटरेक्ट कर सकते हो, पीडीएफ नोट सारी चीज़ें आपकी अवेलेबल है। स्टार्ट करते हैं। पहला जो टॉपिक है this is related with new butterfly species. तो researchers find new butterfly species, नई butterfly species को रिसर्चर्स ने फाइंड किया है। अब देखो जो प्रश्न ऐसे टॉपिक्स पर बनता है जैसे researchers find new butterfly species, तो यहाँ पे कोई Mains का प्रश्न नहीं बनेगा। बट क्या होता है, क्योंकि जैसा मैंने आपको कहा कि आईएफएस का प्रीलिम्स साथ में होता है, ias के साथ में होता है, इसलिए कई बार क्या है कि ऐसे प्रश्न बन जाते हैं। जैसे खास तौर से अभी संडे के ही I think paper में मैंने दो नई स्पीसीज़ के नाम आपको बताए थे। संडे या I think अभी एक दो दिन पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया था, जिसमें दो नई स्पीसीज़ रेड एल्गीज़ की डिस्कवर हुई हैं, बहुत ही यूनिक स्पीसीज़ थी और उसमें प्रीलिम्स स्पेसिफिक प्रश्न आपके लिए फ्रेम हो सकता है। Mains में तो जैसा मैंने आपको कहा कि ऑल्दो कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड जिस पर उसका आर्गुमेंट यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर इन जनरल देखो तो आ, वैसा Mains में प्रश्न नहीं बनता। बट प्रीलिम्स में क्योंकि आईएफएस का प्रीलिम्स साथ में होता है तो ऐसी चीज़ें थोड़ा जानना जरूरी है। अब यहाँ पे देखो क्या है कि अभी ये डिस्कवर की गई है ना, ना, नाकाडूबा सिन्हाला, ठीक है। तो ये नाकाडूबा सिन्हाला रामास्वामी सदाशिवन 2021, तो ये स्पीसीज है और अगस्त मलाई वेस्टर्न घाट में स्पीसीज आपकी डिस्कवर की गई। तो नाकाडूबा सिन्हाला, आप नाम याद रखो कि अगर ये रिसेंटली न्यूज़ में थी तो ये क्या है। ऐसे बहुत प्रश्न पूछे हैं, अगर आप पेपर उठा के UPSC के देखोगे कि ये रिसेंटली न्यूज़ में थी, ये क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ऐसा कुछ, ठीक है। तो नागाटोबा सिन्हाला याद रखो, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बन सकता है प्रश्न, आपको मतलब प्रीलिम्स के लिए थोड़ा सा याद रखना। नाकाडूबा सिन्हाला, ठीक है, तो ऐसे गाना से याद कर लो। नेक्स्ट देखते हैं Inflation. Inflation की बात की जाए तो आ, लगातार चर्चा होती रहती है इसमें अलग अलग तरीके के व्यू पॉइंट्स, बट हम हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, पहली चीज़ तो Inflation जो मेज़र करने की तरीका है, ख़ासतौर से सीपीआई बेस्ड जो Inflation है वो क्या है वो हमें जानना चाहिए। उसके अलावा जो कुछ आर्गूमेंट्स हैं, अभी अप्रैल से ही जो एक Inflation टारगेटिंग का कंसेप्ट है उसमें चेंजेस आपके होंगे, तो ये थोड़ा सा समझते हैं इसको। ये इकोनॉमी का टॉपिक है, अच्छा टॉपिक है, तो इसको थोड़ा सा कुछ आर्गूमेंट्स हैं वो देखते हैं। अगर आप चाहो तो ये जो आर्टिकल है Inflation एट इकोनॉमी जो पेज है उस पर आपका ये आर्टिकल पब्लिश हुआ है, Inflation at worrisome levels, oil prices will keep up pressure. अच्छा, आ, कल जो एक आ, जो सेशन हुआ था the Hindu analysis में, तो दिल्ली का इशू पब्लिश नहीं हुआ है, बट चेन्नई का इशू जो the Hindu का वो पब्लिश हुआ था। तो चेन्नई के इशू में जो भी टॉपिक्स थे वो हम लोगों ने डिस्कस किए थे, मतलब ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ही सारे इशूज़ में सेम होती, बट बस स्टेट लेवल पे कुछ न्यूज़ अलग होती हैं। तो दिल्ली वाला पब्लिश नहीं हुआ था, चेन्नई वाला पब्लिश हुआ था। तो the Hindu का सेशन कल ऑलरेडी है, कम टॉपिक्स थे इसलिए छोटा सेशन है। अब आज के काफ़ी सारे टॉपिक्स है, हो सकता है थर्टी फाइव फोर्टी मिनट्स लग जाएं। तो Inflation at worrisome levels, oil prices will keep up pressure. अब यहाँ पे देखो Inflation की बात करते हो तो Inflation इन जनरल जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, सीपीआई शॉर्ट में भी कॉल this as CPI. तो ये जो सीपीआई है it measures the change in the price level of goods consumed by retail consumers. जो रिटेल कंज्यूमर जैसे आप और हम हैं, हम क्या, हाँ, हम होलसेल के उसमें तो ख़रीदते नहीं हैं, शॉप में जाते हैं हम कुछ चीज़ें जो हमें चाहिए वो हम ख़रीदते हैं। तो अगर जिन चीज़ों को हम ख़रीदते हैं उनका डिमांड हायर है और सप्लाई कम है तो Inflation आपका हायर होगा। तो इसमें कई सारे ऐसे baskets of goods and services होते हैं सीपीआई के अंदर जिसको जिसके प्राइस फ्लक्चुएशन को मेज़र किया जाता है और उस बेसिस पर हम Inflation को जान पाते हैं। मतलब जो आ, आ, आप कह सकते हो जो हेडलाइन Inflation है, जैसे फूड है, ऑयल है, उससे रिलेटेड, या फिर जो कोर Inflation की बात कर सकते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो आ, कैसे आ, हम इसको कैलकुलेट करते हैं कि Inflation है कि नहीं, तो हमने क्या किया, we have put a base year. Base year है, जैसे बेस ईयर है 2012, तो ये बेस ईयर आपका मिनिस्ट्री ऑफ मतलब central statistic office, ministry of statistics and programme implementation, ministry of statistics and statistics and programme implementation, इसके द्वारा चेंज भी किया गया था। मतलब ये चेंज होता रहता है। सो, जनवरी 2015 से 2015 से हमारा बेस ईयर 2012 आपका रखा गया है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं when you talk about inflation in general. अब देखो यहाँ पे कहा गया, कुछ जो आर्गूमेंट्स दिए गए हैं कि volatile food prices and rising oil prices led India's CPI to exceed the upper. अब देखो अभी फिलहाल जो एक एग्रीमेंट साइन हुआ था आरबीआई के बीच में और आपका जो आरबीआई है, आरबीआई प्लस जो एग्रीमेंट आपका साइन हुआ था आरबीआई है और मतलब सरकार के बीच में, तो इसमें एक टारगेट रखा था four percent plus minus two percent ये रखा, मतलब फोर से मतलब सिक्स परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, टू परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। अब ये रिवाइज होगा अप्रैल में, अप्रैल I think first को ये रिवाइज होगा। तो इसमें क्या टारगेट रखते हो डिपेंड करके, क्योंकि अगर Inflation बहुत कम हो जाए तो वो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए सही नहीं है। क्यों इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए सही नहीं है? क्योंकि ये रिफ्लेक्ट करता है डिमांड, आ, मतलब अगर एक लेवल ऑफ Inflation है तो वो डिमांड, इकोनॉमी में कितनी डिमांड है उसको रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन एक, एक अगर आप देखोगे कि अगर सपोज करो जो Inflation है वो किसी फैक्टर की वजह से सिर्फ फूड और ऑयल पर देखने को मिलता है, मतलब सरकार ने प्राइस बढ़ा रखा है, अब अगर ऑयल का प्राइस अधिक है तो फूड का और जैसे ट्रांसपोर्टेशन का अधिक होगा और दूसरी चीज़ों का प्राइस अपने आप बढ़ जाएगा। तो ये दो जो Inflation आपका मतलब जो इंक्रीज़ होता है, ये हेडलाइन Inflation जिसे हम कहते हैं, ये Inflation इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं होगा क्योंकि ये ओवरऑल इकोनॉमी में डिमांड को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। तो अभी इसको, इसको कई बार क्या है कि अगर ये इन, इन पर हायर Inflation होगा तो ज़्यादा Inflation, क्योंकि अब मोर देन फोर्टी परसेंट शेयर इन्हीं का होता है। अगर प्रेजेंट देखा जाए तो ज़्यादातर जो फूड बास्केट है, मतलब food is the key driver of Inflation, लोग फोर्टी सिक्स परसेंट C P I basket को यही रिप्रेजेंट करते हैं। तो सडनली जैसे अगर सडनली अगर इनका प्राइस बढ़ जाए, मतलब फूड है ऑयल का है, तो Inflation बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। अब क्या होगा कि इनसे रिलेटेड इनके लिए कई फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होंगे। फूड का प्राइस क्यों बढ़ा है उसके कई रीजंस हो, हो सकते हैं, ऑयल का प्राइस क्यों बढ़ा है इसके कई रीजंस हो सकते हैं, बहुत सारे। तो इनको, इनके लिए अगर सपोज करो इनको रोकने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी के तहत जो इंटरेस्ट रेट है जैसे रेपो रेट और इनका रेट बढ़ा दिया जाता है, तो ओवरऑल क्या है कि जो मनी सप्लाई है इकोनॉमी में वो रिड्यूस हो जाएगा, बट उसका इंपैक्ट इन पर क्या पड़ेगा वो सोचने वाली बात है, बट इनका इंपैक्ट ओवरऑल ग्रोथ पर जरूर से पड़ सकता है, क्योंकि अगर मनी सप्लाई इकोनॉमी के अंदर कम होगा तो जो डिमांड है दूसरे प्रोडक्ट का या जो कैपेसिटी है बैंक्स की पैसा देने की वो रिड्यूस आपकी हो सकती है। तो ये, ये एक, एक डिलेमा रहता है, बैंक्स के मन में भी ये डिलेमा होता है। तो इंडिया का जो कोर सीपीआई है जिस पे हम जैसे नॉन कोर में आपका या हेडलाइन Inflation जिसे हम कहते हैं फूड और फूड है, फ्यूल है, ये सब रहते हैं, और जो कोर में है जैसे दूसरे जो प्रोडक्ट्स हैं उनको हम इंक्लूड करते हैं। तो जो कोर इन सीपीआई की अगर बात की जाए, जो दूसरे फिफ्टी फोर परसेंट है उनके भी प्राइस कंटिन्यूस बेसिस पे अगर आ, देखा जाए तो जो प्राइस है वो हल्का इंक्रीज़ हुए हैं, लेकिन फूड और ऑयल के प्राइस अगर देखोगे तो ज़्यादा इंक्रीज़ हुए हैं। तो जो ओवरऑल Inflation देखने को मिल रहा है that is because of this factor, ये एक बड़ा फैक्टर है जिस वजह से ओवरऑल आपको ये देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट है आ, ये है Development की बात अगर आप करो ना, जैसे आ, लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं, कुछ लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं, बहुत लोग पीछे छूटते जा रहे हैं। तो हमने जो एक Development का एक मॉडल डेवलप किया है, बनाया है मॉडल कि कुछ लोग आगे बढ़ रहे हैं अलग अलग लेवल पे और कुछ लोग पीछे ही रह रहे हैं, आ, ये है। तो ओवरऑल इकोनॉमी की बात की जाए तो जो हमारा Development मॉडल है कि उसके तहत आ, हम ये समझते हैं कि एक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बना लिया, ब-, आ, पूरा Development हमने कर लिया, तो इकोलॉजी के लिए स्पेस नहीं है, नॉन ह्यूमन जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए स्पेस नहीं है, हर स्पेस को ह्यूमन के लिए इस्तेमाल करना है, ह्यूमन सेंट्रिक Development हमें करना है। ये Development कितना, अ, ज़्यादा, अ, सस्टेनेबल होगा, ये सोचने वाली बात आ जाती है। तो इसी कंटेक्स्ट में अगर कुछ आर्गूमेंट्स देखोगे तो इसमें आपके दिए गए हैं, India does not shine when only some glimpse, मतलब अगर कुछ ही लोग आगे बढ़ेंगे तो ओवरऑल इंडिया आगे बढ़ेगा ये नहीं हम कह सकते हैं। कुछ लोग आगे बढ़ेंगे तो यहाँ ये ध्यान रखना है कि कुछ लोग आगे बढ़ें, कुछ ऐसा नहीं कि कुछ लोग आगे बढ़े तो उनको रोक के हम आगे बढ़ सकते हैं। इसका मतलब कुछ लोग आगे बढ़े ठीक है, वो ठीक है, लेकिन सब लोग आगे बढ़ें ये हमारा प्रयास होना चाहिए। अब जो भी हम Development की बात करते हैं, जैसे अगर वर्ल्ड, वर्ल्ड, अ, जो हैप्पीनेस रिपोर्ट की बात की जाए जो ट्वेंटी ट्वेंटी, मार्च 2021 में रिलीज़ की गई थी by UN sustainable Development solution network के द्वारा, उसने जो परसेप्शंस हैं, अ, वेल बीइंग के, अ, सिटीजन्स के अलग-अलग देशों में उसको कंपेयर किया और इंडिया की रैंकिंग इतनी अच्छी नहीं है। अब देखो इसमें कहा गया है कि भारत के अंदर जो सिटीजन्स है वो लीस्ट हैप्पी है। अब देखो हैप्पीनेस का हैप्पीनेस है, ठीक है, अगर हैप्पीनेस की आप बात करोगे तो हैप्पीनेस को अब किस तरीके से आप एक कंट्री के लेवल पे मेज़र करना है बहुत डिफ़िकल्ट चीज़ है, है ना। हैप्पीनेस एक इंडिविजुअल चीज़ है, मतलब आप अगर आप हैप्पीनेस के डेफिनेशन को देखते हो तो हैप्पीनेस आप ऐसा ओवरऑल कंट्री के लेवल पे नहीं, क्योंकि इंडिया हैप्पी है और यूरोप, अ, दुखी है, यूरोप दुखी है, इंडिया हैप्पी है, इस टाइप की चीज़ें आप कैसे कह सकते हो। ये एक इंडिविजुअल चीज़ें होती हैं, है ना। कोई एक, अ, किसी के पास अच्छा, अ, पैसा है तब भी वो हैप्पी नहीं है, किसी के पास थोड़ा बहुत ही अर्निंग कर रहा है बट अपने फैमिली के लिए, अपने बच्चे के साथ, अपने, अ, फैमिली के साथ कुछ, अ, घूमने चले गए या, अ, अ, एक दोस्तों के साथ बैठ गए, किसी मतलब हैप्पीनेस के बहुत सारे मेजर्स हैं। मतलब ऐसा नहीं कि आप बहुत अच्छे इकोनॉमिक का, इकोनॉमिकली साउंड हैं, बहुत बड़ा घर है, गाड़ी है तो हैप्पीनेस होगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है, है ना। अगर आप देखोगे जब, अ, नंबर ऑफ सुसाइड्स की बात करते हो इन जनरल, जो बड़े-बड़े आप केसेस देखते हो तो बहुत बड़े-बड़े जो बिलियनियर्स हैं, बिलियनियर्स तो नहीं मतलब मिलेनियर्स आप कह सकते हो, सेलिब्रिटीज़ हैं जो इतना अर्निंग, ह्यूज अर्निंग करते हैं। एक बैंड है I think linking park करके बैंड था, उसका जो मेन सिंगर था, आ, आ, बहुत समय पहले उसने सुसाइड कर ली। मतलब उनके पास इतना ह्यूज अमाउंट है, इतना ह्यूज अमाउंट है कि आप इमेजिन नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी सुसाइड कर लिया। क्यों? क्योंकि जो एक ह्यूमन इमोशंस हैं वो उस, वो सेटिस्फाई नहीं हो पाते हैं, वो मेटरलिस्टिक चीज़ों से सेटिस्फाई हो ही नहीं सकते हैं। तो जैसे अब UN sustainable Development solution network है, वो हैप्पीनेस क्यों, किस बेसिस पे मेजर करता है। लेकिन देखो एक चीज़ और भी है कि एक लेवल के जब आपके रिसोर्सेस आपके पास नहीं है, एक लेवल ऑफ रिसोर्सेज जो बेसिक रिसोर्सेस है वो तो आपको चाहिए ही। अगर वो बेसिक रिसोर्सेस आपके पास नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि, क्योंकि उस बेसिक रिसोर्सेस की तो आपको अपने लाइफ को सस्टेन करने के लिए उन बेसिक रिसोर्सेस की तो ज़रूरत पड़ेगी।
और उन रिसोर्स वो रिसोर्सेज अगर आपके पास नहीं है तो फिर आप हैप्पीनेस के बारे में तो सोच ही नहीं सकते हो। अगर आ, मतलब कि, किसी के पास फूड नहीं है, रहने की जगह नहीं है, तो वो वो कैसे, थोड़ा बहुत अगर इधर उधर हंसी मजाक हैप्पीनेस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी आप कह सकते हो कि जो रिसोर्सेज क्रंच अगर सेटिस्फाई होता है, एक बार सबको रिसोर्सेज मिल जाते हैं, रिसोर्सेज की जो डिमांड नीड है वो क्रिएट वो जो मीट होने के बाद और फिर कहीं जाके आप रियल सेंस में हैप्पीनेस के पाथ की तरफ जा सकते हो। मतलब फिर आपके दूसरे एस्पिरेशंस होंगे, उन एस्पिरेशंस को आप अचीव करते हो और हैप्पीनेस अचीव कर पाते हो। यहाँ पे ये भी कहा गया कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो एक रिपोर्ट है वो उसने भी हाईलाइट किया है कि India stock market rose during the pandemic. मतलब वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट है, उसमें कहा गया कि पैंडमिक के समय इंडिया की जो स्टॉक मार्केट है वो आपकी इंक्रीज़ हुई है। उसके बाद जो रिच है वो बहुत रिच हो रहे हैं और जो पुअर है वो और पुअर होते जा रहे हैं, ऐसा कहा गया है। और जो पावर्टी की बात की जाए, जो ग्लोबल इंक्रीज़ है, गरीबी में जितने लोग इंक्रीज़ हुए हैं, नंबर ऑफ जो गरीब इंक्रीज़ हुए हैं, मतलब सौ अगर इंक्रीज़ हुए हैं तो साठ वो भारत में इंक्रीज़ हुए हैं। तो ये एक मैटर ऑफ कंसर्न है, बिल्कुल मैटर ऑफ कंसर्न है। अब देखो इसमें एक बहुत अच्छी बात कही गई है कि जब आप जैसे Development की बात करते हो तो इसमें क्या है कि हमने ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, ये बहुत अच्छी लाइन है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को इंश्योर करने के लिए उसमें हमने ईज़ ऑफ लिविंग को कंप्रोमाइज़ किया है। ईज़ ऑफ लिविंग मतलब लिविंग किस बहुत सारे फैक्टर्स पर, हेल्थ, Education, फूड, इन सब चीज़ों पर निर्भर करती है। बिजनेस की लेबर लॉ को कमज़ोर कर दो, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते जाओ, मतलब ये सारी चीज़ें, इस पर हमारा फोकस रहता है। तो इस ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को में अच्छा करने के लिए हमने ईज़ ऑफ लिविंग को सेक्रीफाइस किया है। ये एक अच्छा पॉइंट है। मतलब जो इकोनॉमिक ग्रोथ हम अचीव करना चाहते हैं उसमें हम एनवायरनमेंट को ध्यान ही नहीं दे रहे, ये कहा गया है। इंडिया रैंक्ड 120, 120 हमारी रैंक है out of 122 countries in water quality. ये आपको याद रखना है, वाटर क्वालिटी के कंटेक्स्ट में 122 में से हमारी 120 रैंकिंग है। और एयर क्वालिटी में अगर देखोगे, अगर हवा की क्वालिटी की बात करोगे तो हमारी रैंकिंग 179 है आउट ऑफ 180। तो ये रैंकिंग आप देख सकते हो। तो ये रैंकिंग रिफ्लेक्ट करती है कि जो हम विकास का मॉडल है उस पर हमें बदलाव लाने की ज़रूरत बन जाती है। ठीक है, ये बहुत ज़रूरी। तो यहाँ पे क्या है, हमें एक नई स्ट्रेटजी चाहिए, नए पिलर्स चाहिए जिस बेसिस पर जिस बेसिस पर हम आगे बढ़ें। और जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब जो हम मनी, जो मनी वैल्यू है, जितने भी जो आपके गुड्स एंड सर्विसेज कंट्रीज़ में प्रोड्यूस हो रहे हैं, वो उसके उसके कैलकुलेशन के लिए हमें थोड़ा सा, मतलब उसको हम सिर्फ इकोनॉमिक एंगल से ना देखें कि पैसा बहुत है, इंक्रीज़ हो रहा है, इसका मतलब हम हर हर लेवल पे बहुत अच्छा कर रहे हैं। एनवायरनमेंट, सोशल कंडीशंस, इस पर जो बदलाव हो रहे हैं वो ज़रूरी है देखना, है ना। ह्यूमन वेलबींग इंपॉर्टेंट है, ह्यूमन वेलबींग इंपॉर्टेंट है, तो ये बहुत ज़रूरी है। और।
सस्टेनेबिलिटी ऑफ द प्लानट, उस पर फोकस हमें करना है। पीपल, प्लानट, प्रॉफिट, सब चीज़ों पर हमें फोकस uh, करना है। ये बहुत ज, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, यहाँ पे चाहे हेल्थ का, एनवायरनमेंट का हेल्थ हो, सोसाइटी की जो कंडीशंस हो, इवन हैप्पीनेस रिपोर्ट की बात करें कि happiness and wellbeings are always subjective. ये ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि देखो हैप्पीनेस को आप हैप्पीनेस को आप एक नहीं कह सकते हो कि कि जिस इंसान के पास दस हज़ार रुपये है वो हैप्पी है, ऐसा कोई डेफिनेशन आप नहीं दे सकते हो। हैप्पीनेस की तो डिफरेंट मीनिंग हो सकती है। हैप्पीनेस एक डिफरेंट मतलब सब्जेक्टिव चीज़ है, ये एक ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ कुछ ही आ, लोगों के लिए है, है ना। तो बहुत ही सब्जेक्टिव चीज़ है, ये हर इंडिविजुअल पर वेरी करता है। हैप्पीनेस की जब आप बात करते हो तो डिपेंड करता है, हम ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते। तो ओवरऑल वेलबींग वेलबींग मतलब वो कंडीशंस क्रिएट करो। अगर हम वो कंडीशंस क्रिएट करते हैं जिसमें सभी लोग रहते हैं और वो खुश रहते हैं, एक बेटर ह्यूमन रिलेशन डेवलप हो रहा है, ऐसा हम प्रयास करें, एक बेटर सोसाइटी डेवलप हो रही है, एक ऐसा सोसाइटी डेवलप हो रही है जहाँ बेटर सोशल इंटरेक्शन है, वर्चुअल ठीक है लेकिन वो एक बेटर सोशल इंटरेक्शन है, तो वहाँ पे जो एक ह्यूमन इमोशंस जहाँ सेटिस्फाई होते हैं हर लेवल पे, तो अपने आप हैप्पीनेस आ सकती है, ठीक है। तो वहाँ पे सिर्फ इकोनॉमी पर ही वर्क करें यही ज़रूरी नहीं। अब लेकिन इकोनॉमी भी, अब एक यूथ है उसको नौकरी नहीं मिलेगी तो उसके लाइफ में हैप्पीनेस कैसे आएगी? तो यू नौकरी कहाँ से आएगी? जब या तो गवर्नमेंट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब तो लिमिटेड है, इतना अधिक नहीं है, या दूसरा रास्ता आपके प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारे आपको इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करके जॉब इंक्रीज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वर्क करना, हर एक कंडीशंस वो बनानी है जिस कंडीशंस में जो बेसिक रिसोर्स क्रंच है वो सेटिस्फाई हो। जैसे किसी को नौकरी चाहिए, हेल्थ, Education, तो बेसिक रिसोर्स क्रंच है वो सेटिस्फाई करे। जब बेसिक रिसोर्स क्रंच सेटिस्फाई होंगे उसके बाद फिर आपके डिफरेंट एस्पिरेशंस होंगे और वो उस एस्पिरेशंस को मीट करने के बाद हैप्पीनेस आप अचीव कर सकते हो। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, this is related with the education, मतलब Education पर ये आर्टिकल है, कई सारी बातें इस पर हाईलाइट की गई हैं। काइंड ऑफ Education जो हम लोग फोकस कर रहे हैं, remoteness is no hindrance to academic excellence, academic excellence. तो यहाँ पे Education के एक्सेलेंस की बात की जाए तो मेंटरशिप पर बहुत डिपेंड करता है। जैसे UPSC की तैयारी कर रहे हो तो current affairs पढ़ते हो तो current affairs UPSC का डिफरेंट है, एसएससी का डिफरेंट है, बैंक का डिफरेंट है, अलग अलग एरियाज़ का अलग अलग डिमांड है, है ना। तो अब अगर आप ये सारे एग्जाम का एक साथ पढ़ रहे हो या मल्टीपल पांच पेपर दिन के पढ़ रहे हो, चार घंटे का न्यूज़ एनालिसिस देख रहे हो, तो वो तो टाइम वेस्टेज है। कहने का क्या मतलब है कि आपको हर चीज़ को इंपॉर्टेंस देना है। करंट इश्यूज इवेंट्स भी इंपॉर्टेंट है, दूसरी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो जिस पर्सन को उस एग्ज़ाम के बारे में एक्सपीरियंस होगा, मतलब आपका आपका जो सिलेक्शन जो एक इनिशियल फेस है, बाकी एक बार आप जब प्रोसेस में आ जाते हो तो बहुत चीज़ें आपको पता चल जाती है कि क्या नहीं करना, बहुत ज़रूरी है। सो ये जो एक्सेलेंस है Education पे वो डिपेंड करता है क्वालिटी ऑफ मेंटरशिप पर। ये नॉर्मल Education की बात करें, मतलब जो competitive एग्जामिनेशन नहीं है, नॉर्मल Education की बात करें तो वहाँ भी मेंटरशिप बहुत मैटर करती है, और एग्जाम कंटेक्स्ट में भी देखोगे तो बहुत मैटर करती है। तो to improve the faculties should be made, मतलब made bigger, to improve faculties should be made bigger, मतलब जो रिक्रूटमेंट यार्ड स्टिक्स हैं उनको इम्प्रूव करना, अच्छे टीचर्स को रिक्रूट करना वो ज़रूरी है। और ओवरऑल जो Education है हायर सेकेंडरी और कॉलेज लेवल की बात की जाए तो really a nourishment that society produces to meet and bless the intense energies of the young adult. जो यंग एडल्ट, यहाँ पे बहुत ज़रूरी बात है क्योंकि हायर Education में जो चीज़ें इम्पार्ट की जाती है यंग यूथ, मतलब यंग एडल्ट को, वो चीज़ें जो सीखता है उस बेसिस पर उसको जॉब मिलती है, जो स्किल है सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करता है। ज़रूरी नहीं सिर्फ आप इकोनॉमिक लेवल पे जो स्किल्स है वो प्रोवाइड करो, और भी जो स्किल्स है वो ज़रूरी है इम्पार्ट करना। उसके बाद क्या है कि अगर लैंग्वेज की लैकिंग है, जैसे आ, कोई आ, आज के समय में जिस तरीके के एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, इंग्लिश नहीं आती है या स्किल्स की कमी है, तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि आ, वो उसको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ना मिल पाए। और ज़्यादातर जो इंजीनियरिंग कॉलेज हैं है ना, should not only become a skilled engineer but should also train to speak and write clearly. ये भी ज़रूरी है। मतलब ऐसा नहीं कि आप एक स्किल्ड इंजीनियर बन जाओ लेकिन बाकी लेवल पे आप कैसे बात करनी ये नहीं आता है, चीज़ें कैसे लिखनी है वो नहीं आती है, तो वो सब चीज़ें पर भी फोकस करना ज़रूरी है। ओवरऑल हमें अपने Education को इस पर भी ध्यान में रखना चाहिए। फिर एक पॉइंट हाईलाइट किया गया है कि फैकल्टी जो मेंबर्स हैं, है ना, not enough faculty members are hired. तो फैकल्टी मेंबर्स जो अच्छे फैकल्टीज़ हैं, टीचर्स हैं, उनको हायर करना, क्योंकि मान लो प्राइवेट कॉलेजेस ही हैं तो वहाँ पे क्या है कि कुछ टीचर्स को हायर किया और उसको फिर कैंटीन की जिम्मेदारी दे दी, हॉस्टल की जिम्मेदारी दे दी, इस तरीके के कार्य करना, तो वो थोड़ा सा अवॉइड करने की बात है। तो इस पर कुछ ऐसे पॉइंट्स हाईलाइट किए गए हैं। नेक्स्ट है, next is related with dairy, आपको टच नहीं कर रही है, डरने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे क्या है कि डेयरी फार्मिंग की बात की गई है, बहुत ह्यूज अपॉर्चुनिटीज़ है डेयरीज़ की बात की जाए, डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, मार्केट में जाओगे बहुत डेयरी प्रोडक्ट है, बट डेयरी की जब आप बात करते हो तो ये जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, ये डेयरी प्रोडक्ट्स को बनाने में जो kind of we can say जो भी प्रोसेस इन्वॉल्व है उसमें वुमेन का एक बड़ा रोल हो सकता है, और हो है भी, ऐसा नहीं कि हो सकता है, वो रोल है भी, काफ़ी सारा बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। तो यहाँ पे इसी कंटेक्स्ट में ये आर्टिकल है। अच्छा, अगर आप लाइव सेशन देख रहे हो तो लाइक ज़रूर से प्रेस कर दो, एक सेकंड भी नहीं लगेगा, एटलीस्ट थ्री के लाइव्स इस सेशन में होने चाहिए, ठीक है। और शेयर भी आप ज़रूर से करो, ठीक है, शेयर भी आपको ज़रूर से करना है, और हैबिट डेवलप करो, इस सेशन को लाइव देखो, है ना, सेशन को एक लाइव देने की देखने की जो एक हैबिट आप डेवलप करो, ये ज़रूरी है एक डिसिप्लिन्ड वे में। और जैसा मैंने आपको कहा कि जब आप एक सेशन को, अगर आप एक पेपर को सही से फॉलो करते हैं और अच्छे से फॉलो करते हैं, ऐसा नहीं दिन भर current affairs कर रहे हो, यहाँ पे आप एक पेपर को अच्छे से फॉलो अगर आप करते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा जो टास्क है वो पूरा हो जाता है। आप कोशिश करो दूसरी चीज़ों को अपने जो स्टैटिक ऑप्शनल उनको कंप्लीट करो और एक इसको रेगुलर बेसिस पे करो। एक चीज़ को अगर आप रेगुलरली करते हो, सपोज करो आप दिन के दस टॉपिक्स हैं, महीने के तीन सौ टॉपिक्स हैं, और इसको अगर आप बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो छत्तीस सौ टॉपिक्स आपके हो जाएंगे। ठीक है, ये चार हज़ार टॉपिक, बहुत सारे ये टॉपिक्स होते हैं। इतने टॉपिक्स अगर आपको याद रहेंगे मोर देन सफिशिएंट है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखो कि समय का इस्तेमाल प्रॉपर करना है ना, ऐसा नहीं कि आप दो दो तीन तीन घंटे एक सेशन देखने में लगा रहे हो, या समय आ, समय का सदुपयोग बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो यहाँ पे कहा गया कि इस आर्टिकल की बात करते हैं तो ये वुमेन एम्पावरमेंट और डेयरी Development दो चीज़ों पर है। So achievement of women dairy farmers in in contributing to India's white revolution. White revolution मतलब जो मिल्क से है रिलेटेड है वो अच्छा है। और women history month in March ये सेलिब्रेट भी किया जा रहा है, women's history month in March इसको सेलिब्रेट भी किया जा रहा है। सो, यहाँ पे कहा गया कि ज़रूरी क्या है कि हमें इस्टेब्लिश करना पड़ेगा backward and forward linkage, backward and forward linkages, backward and forward linkages. अच्छा, बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड लिंकेजेस मतलब डेयरी वैल्यू चेन के अंदर, डेयरी वैल्यू चेन के अंदर इस्टेब्लिश करना पड़ेगा। मतलब जैसे सपोज करो आपकी ये आ, आ, जो है सपोज करो ये आ, एक काऊ है, मिल्क निकालना तो बहुत सारे इनपुट इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ेगी इस काऊ से रिलेटेड। फिर जो मिल्क बनेगा वो मार्केट तक पहुंचे, कोल्ड स्टोरेज है ना, तो ये आपका प्रॉपर बैकवर्ड और प्रॉपर फॉरवर्ड लिंकेज इस्टेब्लिश करना ये बहुत ज़रूरी है, इसके लिए प्रयास करना हमें ज़रूरी है। उसके बाद जो स्मॉल फार्मर्स हैं, स्मॉल फार्मर्स तभी उन्हें प्रॉपर बेनिफिट मिल पाएगा जब हम प्रॉपर बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज इस्टेब्लिश कर सकते हैं। और कहा गया एक मिनिमम एक मिनिमम प्रोक्योरमेंट प्राइस होना चाहिए मिल्क के लिए, मिनिमम प्रोक्योरमेंट प्राइस होना चाहिए, प्रोक्योरमेंट प्राइस होना चाहिए किसके लिए, मिल्क के लिए। ये पॉइंट आप नोट कर सकते हो। ये एक रिकमेंडेशन दिया गया। हाल में एक स्टडी हुई थी इंटरनेशनल Development रिसर्च सेंटर के द्वारा, जिसमें कहा गया कि 93% ऑफ वुमेन फार्मर्स जो कि training who receives training alongside financial support succeed in their venture. अगर सपोज करो जो भी वो वेंचर कर रहे हैं और उनको ट्रेनिंग दी जा रही है तो वो सक्सेसफुल होने के उनके चांसेस काफ़ी अधिक हैं। और ये कहा गया कि लगभग मोर देन वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, one point nine zero lakh dairy cooperative जो सोसाइटीज़ अक्रॉस द कंट्री, जिसमें सिक्स मिलियन वुमेन मेंबर्स भी हैं। मतलब इतनी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ मतलब बहुत सारे मिलकर ये डेयरी वाले एरिया में काम कर रहे हैं। इसमें सिक्स मिलियन, छः मिलियन आपकी वुमेन मेंबर्स हैं, सिक्स मिलियन आपकी वुमेन मेंबर्स हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। और जो वुमेन लेड कोऑपरेटिव है, कोऑपरेटिव्स है, they also provide fertile ground for grooming women from rural areas. अब जैसे अगर कोई वुमेन है डेयरी के एरियाज़ में काम कर रही हैं। तो वहाँ पे क्या है कि जब एक फाइनेंशियल एम्पावरमेंट होता है तो सोशल एम्पावरमेंट है और लीडरशिप रोल जो सोसाइटी में है उनका वो इंक्रीज़ होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स इसमें इसके अंदर हाईलाइट किए गए। इसके अलावा जो स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स हैं हैव एक्सेस टू 50 से 70% of the resources that are large and medium farmers है। तो मतलब रिसोर्स एक्सेसिबिलिटी भी एक बड़ा फैक्टर है। स्मॉल मार्जिनल फार्मर ज़्यादा रिसोर्स एक्सेस नहीं कर सकते, अफोर्डेबिलिटी फैक्टर भी हो जाता है। तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि presence of cooperatives and milk unions, मतलब अलग अलग कोऑपरेटिव्स और मिल्क यूनियन प्रेजेंट है। ये uh, अगर जैसे कई सारे वुमेन मिल के कोऑपरेटिव्स बना लिया, यूनियन बन गया, तो वो आ, उनका जो नॉलेज है उसके लिए किस तरीके से अपने आप को ट्रेन करना है अलग अलग मतलब डेयरी सेक्टर के लिए, और जो उनका बार्गेनिंग पावर वो आपका इंक्रीज़ हो जाता है। उसके बाद वुमेन लेड प्रोड्यूसर एंटरप्राइज ऐसा सेटअप करना, women led producer enterprise, women led producer enterprise, ये आपको इनको सेट करना, ठीक है। जैसे आपका एक है सृजा सृजा महिला मिल्क प्रोड्यूसर, सृजा महिला मिल्क प्रोड्यूसर कंपनी, ये एक एग्जांपल है आपका प्रोड्यूसर कंपनी, ये ऐसा सेट किया गया था एज अ कोऑपरेटिव, ठीक है। तो ये ये है विच जो कि 24 वुमेन से स्टार्ट किया गया था और 90,000 मेंबर्स हैं और इसका एनुअल टर्नओवर लगभग 450 करोड़ रुपए है, ठीक है। तो ये इस तरीके से इकोनॉमिक एम्पावरमेंट वुमेन के लिए प्रयास किया जा, जा, जाना चाहिए। डेयरी सेक्टर भी एक रोल प्ले कर सकता है। तो एग्रीकल्चर पर प्रश्न आपका जीएस पेपर थ्री में से फ्रेम हो सकता है। इस सेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सेशन खत्म होने के बाद वो आपको उसमें भी मिल जाएगा, जैसे जो आपका कमेंट सेक्शन में पिंड आपको मिल जाएगा। Jaishankar says India's back Afghan Taliban talk. Afghanistan और तालिबान, मतलब पूरा अफगानिस्तान का जो इशू है बहुत डिटेल में हमने डिस्कस किया है। यहाँ पे आप एक ये टर्म याद रखना, Double Peace, ठीक है। Double Peace शब्द आप याद रखो। इसका Double Peace का मतलब क्या हुआ कि अफगानिस्तान के केस में कि अफगानिस्तान के अंदर भी पीस हो और उस रीजन में, मतलब पूरा ये साउथ एशिया का जो रीजन है वहाँ भी पीस हो, ठीक है। तो इसे Double Peace शब्द इस्तेमाल किया, तो ये आईआर के कंटेक्स्ट में आपके लिए प्रश्न बन सकता है इसको, तो ये याद रखना है। अभी हाल में ही अफगानिस्तान की जो सरकार है और तालिबान के बीच में बातचीत होगी। अब इंडिया ने हमेशा से कहा है कि अफगान लेड सॉल्यूशन होना चाहिए, तालिबान पर कभी भी इस पर ऐसा फोकस नहीं किया है। बट ये जो स्टेटमेंट कहा गया है खासतौर से, तो इंडिया ने जो सपोर्ट किया है इंटर अफगान नेगोशिएशन, जो अफगानिस्तान के अंदर जो बातचीत चल रही है इसको इंडिया ने इनडायरेक्टली सपोर्ट किया है, ठीक है। तो ninth heart of Asia conference in Tajikistan आपका होना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर आर्टिकल्स भी आएंगे, आगे हम लोग डिस्कस भी करेंगे। तो ये Double Peace के कंसेप्ट को आपको ध्यान में रखना, मतलब अफगानिस्तान के अंदर आपका जो पीस इंश्योर हो, और दूसरा ये है कि जो रीज़न है पूरा वहाँ पे भी पीस इंश्योर हो, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखते हैं question, without inclusive growth economic growth can not be sustainable. तो ये इस पर आप अपने आंसर लिख सकते हो, अपने आंसर सेंड कर सकते हो Telegram channel daily dose with S dot Pandey, इस पर आप अपने सेंड कर सकते हो और आ, इस सेशन का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, एसपी current affairs, ठीक है, एसपी current affairs, ये आप ध्यान रखना है। सो आज के लिए इतना ही। I request you all कि लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और let's crack UPSC CSE को जरूर से सब्सक्राइब करें। Thank you everyone and let's crack it.